जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हैं और आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि आज हमसे पूछा किसी भक्त ने कि भाई मैं मैं जब से हनुमान जी की जो है सिंदूर चढ़ाने लग गया हूँ तो अलग-अलग सी अजीबो गरीब घटनाएं मेरे साथ होने लगी है। अगर आपके साथ भी ऐसी ऐसी घटनाएं हो रही हैं तो आप जरूर कमेंट करके बताइएगा और साथ ही साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। जैसा कि आपको पता है कि हनुमान जी सिंदूर चढ़ाने से प्रसन्न होते हैं, धरती के जागृत देवता हैं और सिंदूर चढ़ाने से वो अत्यंत प्रसन्न आपसे होते हैं और आपको आशीर्वाद के रूप में कृपा भी प्रदान करते हैं। एक भक्त ने ऐसा सवाल कर लिया जिस पर वीडियो बनाने पर मजबूर होना पड़ा। उन्होंने इस प्रकार का सवाल किया कि गुरुजी, सिंदूर जब बाबा को चढ़ाता हूं तो शरीर में कुछ अजीब सा महसूस होता है, कुछ अलग सी हरकतें शरीर में होने लग जाती हैं, बेचैनी सी उत्पन्न होती है, शरीर में ऐसा लगता है कि जैसे कि जिस स्वरूप को मैं सिंदूर चढ़ा रहा हूं वो मेरा ही है, मान लो मैं ही मान लो असली मालिक हूं, मेरे को रोना आता है, अंदर से भाव प्रकट होते हैं, मान लो ऐसा लगता है कि जैसे कि मुझे एक अलग सी खुशी महसूस हो रही है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो ये सरल नहीं है, इसे हल्के में मत लेना, क्योंकि जब माना जाता है हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाने से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं तो हनुमान जी की शक्तियां भी आपके शरीर पर उनका भी आगमन हो सकता है। अगर सिंदूर चढ़ाने से कुछ ऐसी चीजें आपके साथ घटने लग जाएं, जैसे कि बाबा को आप सिंदूर चढ़ा रहे हो और रोना आने लग जाता है, आपको अपने आप रोना आता है, अंदर से व्याकुलता उत्पन्न होती है, अजीब वाली बेचैनी कि बस मेरा कोई रिश्ता है जन्म जमांतरों का, तो समझ लेना बाबा के वीर आपके शरीर पर आ चुके हैं। अगर आपके रोंगटे खड़े हो रहे हैं, आंखों से आंसुओं की धारा नहीं रुक रही है, मन में व्याकुलता उत्पन्न रह रही है, उसके बावजूद ये रखती है कि कब मंगलवार आए मैं दोबारा फिर सिंदूर चढ़ाऊं। अगर ऐसी ऐसी चीजें आपके साथ होने लग गई है और जब आप चढ़ाते हो तो भजन आपके मुख से अपने आप गायने को होता है, जैसे कि सिंदूर चढ़ाने से सब काम होता है, हनुमान को खुश करना आसान होता है। तो आपके आप जब आप सिंदूर चढ़ा रहे हो, चरण से सिंदूर ले रहे हो और लगा रहे हो, और ऐसे कई देर तक आप लगाने लग जाते हो इस प्रकार से, आपको यही नहीं पता लग रहा कि आपने एक जगह पर कई बार सिंदूर लगा दिया।
जब ऐसा दिमाग काम करने लग बंद कर दे बाबा की सिंदूर चढ़ाते वक्त, तो समझ लेना स्वयं शरीर पर एक कृपादायक शक्ति आकर सिंदूर अर्पण कर रही है बाबा को। आपके शरीर पर बाबा की तरंगे आने लगी हैं।
और कभी-कभी ऐसा भी होता है, जैसा उन्होंने बताया कि भाई मुझे ऐसा महसूस होता है कि सपनों में भी मैं हनुमान जी को सिंदूर ही चढ़ा रहा हूँ, तो ये ऐसा क्यों होता है?
ये ये बाबा के वीर उनके शरीर पर आ चुके हैं, लेकिन इसमें अहंकार नहीं करना है। जब आपको लगे कि बाबा के वीर आ गए हैं, बाबा के दूत महाराज की कृपा आने वाली है, तो इस समय पर आपको स्टेबल होना है, क्योंकि ऐसे समय पर ही व्यक्ति भटक जाता है। जो हो रहा है प्रभु की इच्छा से हो रहा है। वैसे तो ऐसे जो सिम्टम्स होते हैं अधिक से ज्यादा लोगों से शेयर नहीं करने चाहिए, लेकिन जैसा कि उन्होंने हमसे शेयर किया पर हमने उनका नाम नहीं लिया, तो अब मैं जो ये प्रचार के रूप में कर रहा हूं ताकि व्यक्तियों को सबको पता लग सके कि बाबा को सिंदूर चलाते वक्त अगर हमारे साथ भी अगर ऐसा हो रहा है तो इसके पीछे क्या रहस्य है। स्वप्न में बाबा का स्वरूप दिखना, बाबा को सिंदूर अर्पण करते दिखना, या आप सिंदूरी तिलक लगाने का आपका मन इतना होता है कि अपने मुख पर भी सिंदूर लगाने का मक, मन होने लग जाता है आपको। जब आप बाबा को सिंदूर लगाते हो तो ऐसा मन करता है कि अपने हाथों में भी मैं सिंदूर को अर्पण करके रखूं और लपेट के रखूं, हाथ धोने का भी मन नहीं कर रहा है। ये बेचैनी है, ये हलचल है, बट अच्छे वाली। ये किस चीज की है? ये उस कृपा की है जिस कृपा को आप प्राप्त करना चाहते हो। और उसके दौरान अगर आपकी भूख बढ़ जाती है, जैसे कि आप सिंदूर अर्पण कर रहे हो और बाद में आपको भूख लगती है, भूख बेचैन बड़ी लगती है, बड़ी, कि आपको बहुत भूख लग रही है और आप भूख लग रही है और खाते जा रहे हो, उस दिन मंगलवार के दिन, शनिवार के दिन, और एक अंदर से क्रोध भी उत्पन्न होता है, गुस्सा बात बात पर, तो समझना कि शरीर के ऊपर तेज उत्पन्न होने लग गया है। ये शक्तियों का तेज है, इसको स्टेबल करना पड़ता है। अपने इस इसी समय पर आपको अपने आप को काबू करना पड़ता है, ताकि उस शक्तियों को, क्योंकि कई बार जब शरीर पर कोई ऊर्जा आती है ना, तो हमारे शरीर का जो विकार है या आकार है, जो हमारे शरीर के अंदर बेचैनी बदलती है, हमारा खुद का ही संतुलन बिगड़ने लग जाता है, हमारे खुद के शरीर का भी संतुलन बिगड़ने लग जाता है। तो अगर ऐसी चीजें आपके साथ हो रही हैं, आपको ये लगता है कि मैं हनुमान जी को सिंदूर चढ़ा रहा हूँ, साथ में जनेऊ चढ़ा रहा हूँ, या hanuman chalisa जोर जोर से आप पढ़ने लग जाते हो, तो ये बाबा की तरंगों के स्पष्ट तौर पर संकेत आ रहे हैं कि बाबा की तरंगे आपके शरीर पर आ रही है और बाबा की तरंगे आपको प्राप्त होने वाली है।
और ऐसा भी उन्होंने कहा कि भाई मुझे जो है और लोगों को भी मोटिवेट करने का लगता है कि भाई इनको भी बोलूं कि आप भी हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाइए, hanuman chalisa का पाठ कीजिए, और मतलब इस तरह के भाव क्यों आ रहे हैं?
ये सब संकेत उसी चीजों से जोड़ते हैं अगर ये चीज आपके साथ हो रही है, ये पॉजिटिव साइन है आपके लिए।
पॉजिटिव संकेत,
आपके लिए इस पॉजिटिव साइन को आप बहुमूल्य साइन है ये, इसके, इसको खोना नहीं है बस। इसको अगर आपको हो रहा है तो वही कार्य कीजिए जो आपके मन में आ रहा है, जो आपको, और हाँ, और व्याकुलता भी उत्पन्न होती है बाबा से।
धर्म का प्रचार,
फिर ऐसे मन करता है कि बाबा का जहां स्वरूप लगे कि आप गले लग जाऊं, उनके चरणों में लिपट जा, लिपटा रहा हूं। ऐसा बद मन बहुत व्याकुल वाला, मतलब उसकी इन चीजों की ना खुलकर परिभाषा नहीं की जा सकती, क्योंकि ये भक्त और भगवान का प्रेम है। और जब ऐसा कार्य होता है ना तो मन में एक अलग सी प्रकार की, क्योंकि कई बार तो मेरे को भी ऐसा होता है कि जब बाबा की याद आती है ना तो मन में ये रहता है कि बाबा ने इस संसार में आज तक धर्म के प्रति ही कार्य किया है और उनका जन्म ही धर्म के लिए हुआ है। भगवान राम के काज तो सवारे सवारे, लेकिन राम नाम का प्रचार करने का ही मेन उद्देश्य था हनुमान जी का। उनके काज संवारने के लिए तो जन्म हुआ था, लेकिन नाम का प्रचार करने के लिए, क्योंकि कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमर नर उतरे परा। और हनुमान जी की सबसे पहली भूमिका है इस कार्य में। तो उनके भक्तों की, उनके वीरों की और हनुमान रामदूत की कृपा जब आपके ऊपर होती है तो उनके वीरों की कृपा, उनके दूतों की कृपा आपके माध्यम से जन का कल्याण करने लग जाती है। इसलिए भैया अगर आपके साथ ऐसा काम हो रहा है तो ये बहुत अच्छे वाले संकेत हैं। अब आपको क्या कुछ नियम बनाकर चलना चाहिए, नियम के लिए मैंने वीडियो, वीडियो बना रखी है चैनल पर कि अगर आपको दूत महाराज या बाबा की तरंगे आती हैं तो आपको अपने जीवन में कौन-कौन से नियम लगा लागू करने चाहिए, कैसे कैसे नियम लागू करने चाहिए।
नियम बनाना चाहिए।
तो ये चीज, और जिस दिन आप सिंदूर अर्पण करते हो आपको ब्रह्मचारी भी रहना पड़ता है, ये बात हमेशा याद रखना। जिस दिन भी आप, चाहे मंगल या शनि, अगर आप सिंदूर, अगर आप संकल्प लेकर भी कोई पूजा कर रहे हो तब भी आपको ब्रह्मचारी और सात्विक आहार को ही ग्रहण करना पड़ता है। तामसिक आहार ना ग्रहण करें तो ये ज्यादा बढ़िया है। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता दी।